हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. तो आज के हम इस वीडियो में करने वाले हैं class eighth math chapter number nine algebraic expression and identities का question number three add the following. तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन नंबर वन है A B minus B C. Question है आप लोग का first number A B minus B C comma B C minus C A और C A minus A B. ठीक है, यहाँ पे ये आपका क्वेश्चन है। अब आपको इसे सॉल्व करना है। तो A B plus B C, यहाँ पे कॉमा है तो कॉमा की जगह हम यहाँ पे प्लस करते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐड करना है इसलिए यहाँ पे हम लोगों ने प्लस किया है। इसका B C minus C A plus C A minus A B. इसके बाद आपको जो लाइक टर्म्स दिख रहे हैं वो आपको एक साथ लिखना है। ए बी, यहाँ पे आपको कहीं और ए बी दिख रहा है तो ये रहा आपका minus A B, then plus B C और ये रहा plus B C minus C A और प्लस सी ए। तो यहाँ पे प्लस ए बी और माइनस ए बी कट जाएगा क्योंकि ये प्लस में है और एक माइनस में है। यहाँ पे भी प्लस बी सी है और यहाँ पे भी सॉरी माइनस बी सी आएगा, तो यहाँ पे भी ये दोनों भी कट जाएगा। यहाँ पे माइनस सी ए और प्लस सी ए है तो ये दोनों भी कट जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर जीरो आएगा। सेकंड नंबर, सेकंड नंबर का आपका क्वेश्चन है A minus B plus A B, B minus C plus B C, इसके बाद है C minus A plus A C. ठीक है, अब आपको इसे सिंपल में लिखना है A minus B plus A B plus B minus C plus B C plus C minus A plus A C. जहाँ जहाँ पे कॉमा है वहाँ पे आपको प्लस लगाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको लाइक देख रहे हैं वो ए, यहाँ पे कहीं और ए है तो ये रहा आपका माइनस ए। इसके बाद आता है माइनस बी, तो ये रहा plus B plus A B, A B यहाँ पे कहीं नहीं है तो ए बी को हम एज इट इज लिखेंगे और यहाँ पे माइनस सी, ये रहा हमारा प्लस सी, इसका प्लस बी सी और यहाँ पे प्लस ए सी। ठीक है, जहाँ जिसके लाइक नहीं, जो आपको नहीं मिले सेम, उसको आपको वैसे ही एज इट इज रहन देना है, बाकी सब जो आपको मिल रहा है वो आपको एक साथ लिख देना है। जैसे कि यहाँ पे प्लस ए और माइनस ए, तो ये दोनों कट जाएँगे, प्लस माइनस में है तो ही कटेगा, अगर प्लस प्लस में हो तो वो प्लस हो जाएगा। माइनस बी सी और प्लस बी सी कट जाएगा, ए बी को हम एज इट इज रहन देंगे, minus B C plus B C cut जाएगा। कितना बचा, एक होगा A B plus B C और ए सी, तो यहाँ पे आपका क्या बचा, A B plus B C plus A C. तो ये क्या हुआ आपका आंसर हुआ A B plus B C plus A C. Then question number three आता है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपका क्वेश्चन है Two P square Q square minus three P Q plus four comma है five plus seven P Q minus three P square Q square. ये आपका क्वेश्चन है। अब आपको इसे सिंपल में लिखना है तो two P square Q square minus three P Q plus four, यहाँ पे कॉमा है तो हमने इसको प्लस लगा दिया, five plus seven P Q minus three P square Q square. यहाँ पे आपको वेरिएबल देखने होते हैं कि वेरिएबल आपका सेम होना चाहिए। यहाँ पे है two P square Q square, P square Q square आपको कहीं दिख रहा है? ये रहा आपका P square Q square, number change होगा चलेगा, लेकिन यहाँ पे वेरिएबल आपका सेम होना चाहिए। तो P square Q square, P square Q square, तो इस तरह से हम लिख देंगे नंबर के साथ minus three P square Q square. इसके बाद है माइनस थ्री पी क्यू, ये रहा plus seven P Q, plus four है और यहाँ पे प्लस फाइव है। प्लस फोर के बाद कोई वेरिएबल नहीं है और प्लस फाइव के बाद भी कोई वेरिएबल नहीं है, इसलिए हम लोगों ने इसको ऐसे लिखा है। अब आपको इसमें प्लस माइनस करने हैं क्योंकि यहाँ पे सेम कोफिशिएंट नहीं है। तो टू माइनस थ्री यहाँ पे वन आता है, वन को आप लिखोगे या नहीं लिखोगे चलेगा, अगर आप वन नहीं भी लिखते हो तो भी चलेगा। तो यहाँ पे मैंने लिखा है पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर, अगर आप वन लगाते हो तो भी चलेगा। यहाँ पे आता है माइनस और प्लस, प्लस माइनस क्या होता है माइनस, तो हम सेवन माइनस थ्री करेंगे। सेवन माइनस थ्री कितना होगा, यहाँ पे सेवन माइनस थ्री और यहाँ पे आपको बड़े की साइन लगानी है, तो यहाँ पे हम लोग प्लस लगाएंगे और यहाँ पे आपका फोर पी क्यू आ जाएगा। इसके बाद आपका आएगा यहाँ पे प्लस प्लस, तो यहाँ पे हम लोगों ने प्लस लगाया, फोर प्लस फाइव तो नाइन आएगा। ये आपका आंसर है। अगर आप वन नहीं लगाओगे तो भी चलेगा। तो आपका आंसर है P square Q square plus four P Q plus nine, ये आपका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर आता है। क्वेश्चन नंबर फोर में आपका क्वेश्चन है L square plus M square comma M square plus N square comma N square plus L square comma two L M plus two M N plus two N L. ये आपका क्वेश्चन है। आपको इसे सिंपल में लिखना है तो टू यहाँ पे आपको ऐसे लिखना है L square plus M square comma है तो plus M square plus N square comma है तो plus N square plus L square comma है तो plus two L M plus two M N plus two N L.
ये आपका हो गया क्वेश्चन। अब आपको इसमें लाइक टर्म्स देखने हैं, तो यहाँ पे एल स्क्वायर और ये रहा आपका एल स्क्वायर, तो दो एल स्क्वायर हो गया, plus L square plus M square और ये रहा M square plus M square plus N square और यहाँ पे प्लस एन स्क्वायर, और इसके बाद ये सब में से लाइक नहीं है तो हम इसको एज it is ऐसे ही लिख देंगे, two L M plus two M N plus two N L. अब आपको इस सबको प्लस करना है। सबसे पहले L square plus L square कितना हुआ, टू एल स्क्वायर, इसका प्लस लगाना है। M square plus M square कितना हुआ, टू एम स्क्वायर, इसके बाद plus N square plus N square कितना हुआ, प्लस टू एन स्क्वायर, और इसको हम एज it is लिख देंगे two L M plus two M N plus two N L. अब यहाँ पे आपको सब कॉमन दिखेंगे, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे टू आपको कॉमन ले लेना है और बाकी सब में से जो बचता है वो आपको ब्रैकेट में लिख देना है। L square plus M square, two को छोड़ के आपको सारे नंबर लिख देने हैं, टू क्योंकि हमने टू कॉमन में लिया है, plus N square plus L M plus M N plus N L. तो ये है आपका आंसर, ठीक है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले में। जय हिंद, जय भारत।